माता दी।
जय माता जी की बेटे।
माता दी आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।
आशीर्वाद बेटे।
माता जी बहुत दिनों से परेशान रहती है इसलिए मैं घर भर
हाँ हाँ।
और सवारी वगैरह भी आती है शरीर छोड़ छोड़ कर।
अच्छा अच्छा से बोल रहे हैं आप?
जी होशंगाबाद जिले है सोहागपुर तहसील है।
अच्छा।
जी।
और गांव?
गांव है कटिया।
कटिया।
जी।
अच्छा अच्छा। अभी तो आपकी शरीर की गति डिस्टर्ब हो रही बेटे, शरीर और मन दोनों से परेशान हैं आप।
हाँ दोनों से परेशान है ना माँ।
रोग भी हो रहा है और मन भी काम नहीं कर रहा है।
जी जी माँ बिल्कुल।
सटीक निर्णय लेने में सम, सक्षम नहीं हो पा रहे हैं।
जी माँ जी।
लोगों के आरोप भी लग रहे हैं बेटे आपके ऊपर।
हाँ लग रहा है माँ मैं कोर्ट कचहरी भी लग गया एक आध बार।
हाँ, क्योंकि शत्रु आपके है भी हो रहे हैं और बिना कारण के।
जी माँ। जी जी।
आपने गलती भी नहीं की है और वो गलती मढ़ दी जा रही है आपके ऊपर,
जी मतलब कोई वहाँ जी।
है ना? आप एक कदम चले हैं, वो सामने वाले हजार कदम चल के और आपको आरोपी बना दिए।
जी। जी जी माँ जी हो रहा है और और इधर पे हर जगह घूम लिया।
हाँ,
कहीं पे आए हम क्लियर आराम नहीं लगता।
क्योंकि बेटे क्लियर आराम इसलिए नहीं लग पा रहा है कि विद्याएं अनेक है, कुछ विद्याएं आपके पास भी है, है ना?
जी माँ।
मैया हाँ, आपके पास शक्ति के स्वरूप में।
घर में।
तो इसी प्रकार विद्याएं अनेक है, लेकिन वहां विद्या से बढ़ के कोई नहीं है, कोई विद्या नहीं है।
जी। जी जी माँ।
जैसे साबर मंत्र होते हैं, है ना?
जी माँ जी।
तो इनमें इनको सीख लेते हैं लोग, जैसे कि सांप आप काटते हैं तो उसके लिए सपार वगैरह सीख लेते हैं, तो वो एक ही दिन में हो जाता है सीख के, वो अखाड़ी के समय, गुरु पूर्णिमा के समय।
जी माँ जी बिल्कुल माँ।
कोई सांप किसी को काट लिए होता है तो वो सफार में गिरते नहीं है।
जी माँ यहाँ पे सांप का कटा हुआ भी खुल जाता था।
हाँ हाँ, तो वो सीख लेते हैं, तो वो जिसे सर्फी कहते हैं, है ना?
जी। जी। जी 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 माँ।
इसी प्रकार विद्याएं अनेक हैं, लेकिन महाविद्या से बढ़ के कोई विद्या नहीं है। और फिर महाविद्या के बाद में महाविद्या के साथ ही माँ भगवती ब्रह्मास्त्र विद्या से बढ़ कर के कोई विद्या नहीं है।
जी माँ। जी माँ।
सबसे भयानक और वज्र और एक तत्काल रिजल्ट देने वाला ब्रह्मास्त्र है।
जी माँ।
तो जितनी विद्याएं हैं सभी विद्याएं मिलकर के ब्रह्मास्त्र विद्या को प्रणाम नमन करती हैं, नतमस्तक हो जाती हैं।
जी माँ।
अब आपको जो सवारी आती है अभी तो इसके सवारी में भी आपके पूरे पूरे वचन सत्य नहीं हो पाते,
जी माँ। जी माँ नहीं हो रहा है अभी।
गलत हो रहे हैं, मतलब सही साबित नहीं हो रहे हैं, तो इससे और आदमी क्रोधित हो रहा है, दुश्मन बन रहे हैं जिससे।
जी माँ जी।
लेकिन ये भाव भगत में आपने काफी सम्मान प्रतिष्ठा पाए अपने जीवन में, सम्मान भी पाए, पैसा भी पाए, प्रतिष्ठा भी पाए, सब लोगों के दिल में बैठ के राज भी करे, लेकिन आज भी शत्रु बन गए हैं।
जी माँ। जी। जी माँ जी कंडीशन।
और स्वास्थ्य में आपके शरीर में शिथिलता आ रही है, पूरे शरीर में आपको जकड़न है, पूरे शरीर में।
हाँ वो जी माँ बिल्कुल सत्य बात है माँ जी तो बिल्कुल आपकी।
और ये एक दिन अगर आपने इसको ध्यान नहीं दिए, इस स्वास्थ्य को और इस विद्या जो आपका खून चूस रही है,
जी माँ बिल्कुल जी ही हो रहा है माँ।
और वो जब रक्तपान कर रही है, वो सब चौसठ योगिनियां जागृत अवस्था में आ गई जो आपके भाव रूप में खेल रहे थे ना, तो ये योगिनियां आपकी जागृत अवस्था में आ गई हैं और इसके बाद में आपका रक्तपान करने लगी हैं, जिस कारण है?
जी माँ जी माँ। जी माँ जी कंडीशन जी कंडीशन भर रही माँ।
तो ये जोगनियों को ठीक करना है। मैया अपने अपने स्थान में ग्रहण हो, आपके शरीर को छोड़ें और आपका शरीर सहित आपका मन भगवान शिव और माता रानी के चरणों में समर्पित करना है आपको, शिवनी आके,
जी जी माँ।
क्योंकि भोलेनाथ ही और माता रानी, भोलेनाथ को हम लोग बाबा महाकाल के रूप में भजते हैं।
जी माँ।
भोलेनाथ को जो मनुष्य जिस रूप में भजता है उसी रूप को प्राप्त करता है।
जी माँ।
इसी प्रकार आपको भगवान शिव को महाकाल के रूप में आराधना करके उनके श्री चरणों में समर्पित होकर के रोग को भी समर्पित करो। और जितने ये भाव भगत आ रहे हैं और ये जोगनियां रक्तपान कर रही हैं, जिस कारण से आपका चिड़चिड़ा मन हो गया, घर में भी कोई अच्छे नहीं कहते आपको, बाहर की तो छोड़ो,
जी। जी माँ जी कंडीशन हो रही।
है ना। अब बाहर वाले कुछ भी कहें भाई बनते छे शत्रु, लेकिन घर वाले तो ना बने शत्रु।
हाँ घर में भी बहुत ज्यादा मतलब दस लोग हैं दस ही तिर बिर हैं।
दरे दसों दिशाओं में घूमते हैं दिमाग उनका, दस।
हाँ एक छोटा भाई है।
तो ये सारी परिस्थितियां आपकी ठीक हो, माता रानी के चरणों में अर्जी लगा करके और संपूर्ण जानकारी आप प्राप्त कर लेना बेटे, कैसे ठीक हो जाओगे। यहाँ आने के बाद आपको मैया की कृपा प्राप्त होगी और मैया की शरण लेकर के मैया को ही भजो।
जी।
और फिर मैया के नाम से ही आप अगर कहें कि किसी को भी अगर आप कहते हैं कि माँ की शरण में आने से सर्व संकट से व्यक्ति मुक्त होता है, सर्व बाधा से मुक्त होता है, सर्व रोग से मुक्त होता है और सर्व सुख को प्राप्त करता है।
जी।
एक बार समय निकाल के माता जी के चरणों में समर्पित होवे। और
माँ मैं दो मिनट मेरी एक बात और सुन लेना माँ जरा।
आ, कुछ मेरे साथ घटनाएं घटी, सर्प वगैरह मिला है वो गायब हो गया, कई बार दाने वगैरह आ गए।
वो सब मुझे सब दिख रहा है मेरे बेटे, क्योंकि आपका जीवन काल से ग्रसित हो गया।
जी माँ।
काल समझते हैं?
हाँ, काल ही मिला था माँ।
काल से ग्रसित हो गया है और बार बार वो संकेत दे रहा है कि तुम्हारे जीवन में काल दोष मंडरा रहा है, तो इस काल दोष से जल्दी से मुक्ति पाने के लिए महाकाल की शरण और माँ बगलामुखी की शरण आपको लेनी चाहिए और आपके जीवन में सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होगी और ये शत्रु सब मित्रता में परिवर्तित हो जाएं।
तो वहीं पे आना पड़ेगा माँ।
हाँ बेटे, सिवनी आना पड़ेगा।
माँ और जे आ जाएंगे वो तो जे शरीर में जो आ रही हैं वो देवी शक्तियां हैं माँ की चित्तर वगैरह।
कौन? सबको लेके आओ, सबको लेके आओ, देवी देवता भूत प्रेत सबको लेके आओ इधर ही। और उन्हें बोलना चलो आवाहन करके हमारे साथ चलो कहना।
माँ जी।
हाँ ठीक है।
माँ जी जे जो घूम रहे हैं जी।
वो तो अभी भी तुम बात भी कर रहे हैं तो तुम्हारी वाणी में लड़खड़ाहट पैदा कर रहे हैं, वो बोलने नहीं दे रहे।
हाँ नहीं, जे आपसे बात करने के लिए मैं आठ दिन आज सोच रहा हूँ, दूसरे से रुपए वगैरह डलवा दें सभी मुश्किल से कहते हो नंबर लगा,
लेकिन होने नहीं दे रहे हैं ना वो बात, मिलने नहीं दे रहे हैं, सटीक जगह तुमको पहुंचने नहीं दे रहे हैं, गलत जगह भटका भटका के और पैसा वैसा सब खर्च करवा दिए आपसे।
हाँ जी, बहुत ज्यादा पैसा खर्च हो गया इस टाइम पे, कर्ज वगैरह की नौबत बन गई।
हाँ हाँ हाँ।
तो माँ ये सब खराब चीजें हैं जो आ रही हैं थे।
ये सब ये अंश मात्र है मैया का, और ये अंश के साथ में ये जोग जो मैया के सा, साथ में जो जोगनियां रहती है ना, चौसठ योगनियां, वो जोगन चौसठ योगिनी जब गाती है ना तो फिर भैरव बाबा नाचते हैं, बाबा भोलेनाथ भैरव के स्वरूप में।
जी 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 जी।
चौसठ योगिनी गावत नृत्य करत भैरव, बाजत ताल मृदंग, ताली बजाते हैं देवता जन। अभी ये नौ नाद नौ दुर्गा के नौ नाद का शीघ्र बोध अगर करना है तो फिर माँ के शरण में साधक सिद्धों के दरबार में फोन लगाए मेरे बेटे, कोई टोटका टामना वाले के दरबार में नहीं लगा।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं लगा माँ, बिल्कुल खास जगह।
अब तो आपके पास में ब्रह्मास्त्र विद्या के शरण में आपका नंबर लगा हुआ है।
जी माँ जी।
और ये अंतिम स्थान होता है जीवन का, पूरे ब्रह्मांड का, पूरे देवताओं का अंतिम शरण होता है ब्रह्मास्त्र शरण।
जी माँ। तो माँ जैसे वहां पे आ जाए तो नंबर लग जाएगा एक दो दिन में।
लग जाएगा बेटे।
जी।